तो नमस्कार दोस्तों एक वक्ति से स्वाद़ करना चाहूंगा आपके अपने उफिशेल यूटुब चैनल पर जिसका नाम है गवर्मेंट जोब अपडेट्स एंड साथ ही साथ लेट्स टॉक अबाउट फैक्स यूटुब चैनल पर ये वीडियो इस चैनल पर और जो मेरा चैनल है एक और जिसका नाम है लेट्स टॉक अबाउट फैक्स जो कि मैंने कल ही बनाया था जिसके आपने बहुत ही सारा अपना प्यार दे रहे हो सबसे पहले शुक्रिया धन्यवाद आपका उस चैनल पर भी ये वीडियो आ जाएगे दोस्तों तो यह उस चैनल की वीडि खोड़ा रखा दोस्तों और दोस्तों आपको जानके बहुत ही जादा खुशी होगी कि करे दोस्तों अब अज देखे रिया या सुशान्त की जो पतनी थी उर्फ कातिल जिसने उसका कतल किया सुनने में तो आरक कतल किया बट पता नहीं हमें क्या था अभी तो CBI जांच कर रही है ऐसे हम किसी को गलत नहीं बोल सकते हैं तो गैस आज का जो मेरा टोपिक है जो थमनेल है मेरी अरदास है डीजी साहब से ठीक है रिकॉस्ट करूगा मैं डीजी साहब को कि एक्जामनेशन को प्लीज कंड़क्ट करवाया जाए आखरी उमीद है हमारी डीजी साहब और गैस मैं चाहता हूँ आप इस वीडियो को मारे भायों के लिए लड़ना है और दोस्तों मैं आपको बता हूँ कि हम ही जो ITBP का है इसको भी ट्रेंड करवाना है दोस्तों क्योंकि RRB NTPC SSC के लिए बहुत ही सारे यूटूबर्स न्यूज मीडिया काम कर रहे है लेकिन ITBP को कोई भी ने पूछ रहे है ITBP को भी प सब्सक्राइब कर लेना उसको भी आप सब्सक्राइब कर लें दोस्तों दोस्तों मेरी अवदास यही रहे कि DG सहाब से कि जल्दी से जल्दी इसका कॉंसरेबल ट्रेट्समें का एक्जाम करवाया जाए बहुत ही समय हो चुका है बच्चों का मोटिवेशन खत्म हो रहे है और मैं नहीं चाहूंगा कि मोटिवेशन खत्म हो जिसकारण आपका रिजल्ट खराब आ जाए दोस्तों तीन साल के बाद खुदा ना खासता अगर आपका रिजल्ट खराब आ जाए तो दोस्तों आपके आखरी उमीड टूड जाएगी तो मेरे DG सहाब से एक अनुरोध ह पहले बच्चे हैं उनकी लास्ट एज है और यह मैं आपसे अर्दास करता हूं और उमीद रखता हूं DG सहाब कि आप हमारी बाते सुनोंगे ठीक है और मैंने आपको इंस्ताग्राम पे ट्वीट कर रखा है आपको टैग कर रखा है डीजी सहाब को आई टीपी को मैंने ट हाई तो ट्वीट करें ट्वीट करने के लिए जो भी डेटा है डिसकिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा तो डिसक्रिप्शन बोक्स कोपी कर ले और इनको को टूइट कर दे जो तू के तो तो दया मेरा मेरा साहफ दोगी आपके लिए ही फाइदा होगा दूस्तों मैं तो कि अगर मेरी बज़े से किसी का फायदा हो जाए तो और किसी अच्छी बात क्या हो सकती है मेरी बज़े से किसी मा का बेटे को नौकरी मिल जाए किसी मा के बेटे को किसी करीब मा के बेटे को किसी करीब फैमिली की बच्छे को नौकरी मिल जाए तो और क्या चाहेगी अगर यसे देखा जाए तो मेरे लास्ट चान्स है लेकिन दोस्तों जिसके हालात बहुत ही मंदी है जिसके हालात बहुत खराब है उसके लिए तो मैं हमेशा तत्पर रहता हूं यह वीडियो लैट्स टोक अबॉर्ट फैक्ट्स यूट्यूब चैनल जो मेरा खुद का अपना चैन सब्सक्राइब करें और जो आपको ट्वीट करना है उसका सारा का सारा डेटा डिस्क्रिप्शन ग्रीट करें तो प्लीज वहां से कॉपी करके इन्हें ट्वीट कर दीजेगा इनका ओफिशल ट्वीटर है डीजी एडर एडर एट इपी नीचे ओफिशिल प्लीज इनको ट्वीट करें क्योंकि दोस्तों अगर हम आवाज नी उठाएंगे ना तो कोई उठाएंगा हमारा पर इक्जाम है आररबी, एससी, नीट जैने इनको लिए बहुत ही सारी यूटूबर जो है आवाज उठा रहे हैं लेकिन कोई बंदा ऐसा नहीं होगा जिसने ट्विटर पर ट्विट किया हूँ या किसी और चीज के लिए मुहीम खड़ी करी हो सर्फ मैंने खड़ी कर यह मुहीम क्योंकि मैंने विग्जाम भर रखा है और मुझे आपकी बीचिंता है इसलिए गैज मेरा साथ दो आपसे हाजो के विंती है मेरा साथ दीजिए और इनको आज मैं मेल भी कर दूँगा विन्ति है डीजी साहब देशवाल साहब जी एक्जामनेशन जल्दी जल्दी कंड़क्ट करवाई है जैसे आपने कॉंसरेट टेलिकॉम हैड कॉंस्टेबल मनिस्ट्रियल असिस्टेंट कमांडेंट की ज्वाइनिंग करवा दी थे ना बहुत ही जल्द तो प्लीज यहां पर पसक्क्राइब वीडियो को लाइक तो नहीं करना आपके मर्जी लेकिन शेयर जोट कर दिया दूस्तों अच्छा लगा वीडियो को जूमचित कर देना कोमेट कर देना सब्सक्राइब मति जय ने एंग हीं जय वारत दूस्तुं